Hey everyone, I welcome you back to SkillSharp. Okay, तो पिछले वीडियो में जैसे कि आपने देखा हमने साइनैप्स वर्कस्पेस क्रिएट किया हुआ था। तो चलो इस वीडियो में हम साइनैप्स वर्कस्पेस का जो भी है उसको हम देखेंगे कि यार इसमें क्या-क्या प्रोवाइड किया जा सकता है और हम, हम यहाँ से क्या-क्या कंट्रोल कर सकते हैं या फिर क्या-क्या सारी चीज़ें कर सकते हैं। ओके, तो चलो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो टॉप में हॉरिजॉन्टल बार आपको दिखाई देगा, एक काइंड ऑफ टास्क बार जैसा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि, अ, create new SQL dedicated pool या फिर create new Apache Spark pool या फिर create new data explorer pool, आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई देगी। राइट साइड में आप देख सकते हो कि आप अपना जो, अ, सीक्वल सर्वर एडमिन का पासवर्ड है उसको भी आप यहाँ से रीसेट कर सकते हो और यहाँ से आप पूरा साइनैप्स पूल को, साइनैप्स एनालिटिक्स वर्कस्पेस भी डिलीट कर सकते हो। उसके बाद आपको बॉटम में डिटेल्स दिखाई देगी आपके साइनैप्स एनालिटिक्स वर्कस्पेस की। और जैसे कि हमने प्रीवियसली देखा था कि यहाँ पे आपको सब्सक्रिप्शन ये सारी डिटेल्स तो मिल ही जाएगी। चलो कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स की तरफ देखते हैं। तो ये है primary A D L S gen two account जो इससे कनेक्टेड है। उसके बाद जो कंटेनर वो अकाउंट में है वर्कस्पेस नाम का वो, उसके बाद सीक्वल एडमिन यूज़र नेम जो हमें सर्वरलेस सीक्वल पूल को कनेक्ट करने में हेल्प करेगा। अज्योर एक्टिव डायरेक्टरी का एडमिन आपको यहाँ से मिल जाएगा अगर आपको यूज़ करना होगा तो। उसके बाद आपको यहाँ पे डेडिकेटेड सीक्वल पूल का एंड पॉइंट मिल जाएगा, सर्वरलेस सीक्वल पूल का एंड पॉइंट भी मिल जाएगा और आपको यहाँ पे डेवलपमेंट जो है उसका भी एंड पॉइंट मिल जाएगा। तो क्यों ये सारी चीज़ें, बेसिकली सर्वरलेस सीक्वल पूल जो है उसका एंड पॉइंट हमें इसीलिए चाहिए कि हम इसे एस एस एम एस या फिर अज्योर डाटा स्टूडियो जैसे टूल से भी हमारे, अ, डेडिकेटेड या सर्वरलेस पूल को कनेक्ट कर सकें। डाउन साइड में आप अगर आएंगे तो यहाँ पे आपको दो कार्ड्स दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट कार्ड है सिनैप्स स्टूडियो का, यहाँ से आप सिनैप्स स्टूडियो को लॉन्च कर सकते हैं। दो रास्ते, या एक तो यहाँ से आप ओपन कीजिए या फिर आप एक लिंक है उससे क्रिएट कीजिए। सेकंड थिंग जो है वो यहाँ पे आपको सिनैप्स स्टूडियो का या फिर सिनैप्स का डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप सीधे माइक्रोसॉफ्ट अज्योर डॉक्यूमेंटेशन में जाके पूरे सिनैप्स स्टूडियो का डॉक्यूमेंटेशन को स्टडी कर सकते हैं। राइट साइड में ये पूरा जो नेविगेशन पैनल होता है या फिर हॉरिजॉन्टल, अ, जो नेविगेशन बार है वो आपको मिल जाएगा। अगर हम इसको नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको एक लिस्ट मिल जाएंगी। तो ये लिस्ट एक्चुअली में क्या कह रही है देखो, तो यहाँ पे ना सीक्वल पूल, स्पार्क पूल और जो डाटा एक्सप्लोरर पूल है सारी चीज़ें लिस्ट की हुई है। तो सीक्वल पूल में आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक बिल्ट इन पूल दिखाई दे रहा है कि जो सर्वरलेस सीक्वल पूल होता है और अज्योर वर्कस्पेस डिप्लॉय करते समय इसे क्रिएट करता है। हमने कोई डेडिकेटेड सीक्वल पूल यहाँ पे क्रिएट नहीं किया, जब हम करेंगे तब वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। उसके बॉटम साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे अपाचे स्पार्क पूल है। ओके, और अपाचे स्पार्क पूल में जब आप अपाचे स्पार्क पूल क्रिएट करेंगे तो वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। और same thing with, जो डाटा एक्सप्लोरर पूल है उसके साथ भी सेम ही है। ओके, तो जो राइट साइड में नेविगेशन बार है, चलो उसके बारे में बात करते हैं। तो इस नेविगेशन बार में सबसे पहले तो हमें ओवरव्यू मिला, उसके बाद एक्टिविटी लॉग मिला। तो एक्टिविटी लॉग में आप देख सकते हो कि हमने अज्योर का जो वर्क स्पेस क्रिएट किया है, ये एक एक्टिविटी है, इसका भी लॉग हमें यहाँ पे मिल गया, तो आप इसको ओपन करके देख सकते हो। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे एक्सेस कंट्रोल आईएएम का फीचर मिल जाएगा। यहाँ से आप ना सारे एक्सेसेस को कंट्रोल कर सकते हो, मतलब किसी भी चीज़ को आप एक्सेस दे सकते हो, रोल असाइन कर सकते हो, यूज़र्स को, ग्रुप्स को, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो, उनको मॉनिटर कर सकते हो। तो जैसे ही मैं यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि ऐड न्यू रोल असाइनमेंट और ऐड को एडमिनिस्ट्रेटर, इससे हम रोल भी असाइन कर सकते हैं और को एडमिनिस्ट्रेटर्स को भी ऐड कर सकते हैं। ओके, उसके बाद सेटिंग्स है। सेटिंग्स में एज यूजुअल आपको एक्टिव डायरेक्टरीज, प्रॉपर्टीज़ और जो लॉग्स लॉक्स है वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। उसके बाद जो पूल्स है, ओके, तो सिनेप्स पूल्स, तो यहाँ पे आपको तीन टाइप के पूल्स मिल जाएंगे। फर्स्ट is SQL pool, इसमें बिल्ट इन पूल होता है हमारा सर्वरलेस सीक्वल पूल और डेडिकेटेड सीक्वल पूल हम क्रिएट कर सकते हैं। अपाचे स्पार्क पूल्स भी हम यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं और डेडिकेटेड यहाँ पे हम डाटा एक्सप्लोरर पूल भी क्रिएट कर सकते हैं। उसके नीचे का सेक्शन है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी में आपको यहाँ पे एनक्रिप्शन, नेटवर्किंग, आइडेंटिटी, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से मैनेज कर पाओगे। इवन दो आपका जो अज्योर एडवाइज़र और अज्योर के जो डिफेंडर सर्विसेज है वो भी आप यहाँ पे एक्सेस कर पाओगे। तो चलो एक चीज़ देखते हैं, नेटवर्किंग। आपको जैसे याद होगा कि हमने शुरू में सिनेप्स स्टूडियो को कॉन्फ़िगर करते समय बताया था कि यार इंटरनेट के किसी भी आईपी से इसको कनेक्ट कर लो। तो यहाँ पे वो फायरवॉल रूल है। यहाँ पे आप स्टार्ट आईपी और एंड आईपी को देखो कि ये start zero dot zero dot zero dot zero से two fifty five dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty five, मतलब इंटरनेट के हर possible I P V four address से हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। ये कुछ अच्छा सीनेरियो नहीं है, प्रोडक्शन में ये सारी चीज़ें नहीं की जाती, तो वो एक स्पेसिफिक आईपी से कनेक्ट करते हैं, तो आप यहाँ से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ओके, तो ये है आइडेंटिटी, यहाँ से आप आइडेंटिटीज़ को मैनेज कर पाओगे। जैसे कि हम यहाँ पे नीचे आते हैं तो सबसे पहले हमें यहाँ पे मिलेगा मॉनिटरिंग का सेक्शन। मॉनिटरिंग्स में क्या है, अलर्ट्स, मैट्रिक्सेस, डायग्नोस्टिक सेटिंग्स। तो अलर्ट्स में तो आप अलग अलग अलर्ट सिलेक्ट कर सकते हो। मान लो कि आपने डेडिकेटेड सीक्वल पूल सिलेक्ट किया और उस पर कोई बड़ा ऑपरेशन चल रहा है और आपने अलर्ट सेट किया है यार कि एक स्पेसिफिक कॉस्ट से अगर एक्सीड कर जाए ना तो मेरे को एक अलर्ट मिल जाना चाहिए, तो आप यहाँ से वो कर सकते हो। उसके बाद मैट्रिक्सेस पे आप चलो मैट्रिक्स देखते हैं। तो मैट्रिक्स में आप क्या कर सकते हो, देखो मैंने यहाँ पे ना मेरा साइनैप्स स्टूडियो सिलेक्ट किया है। ओके, तो आप यहाँ पे बहुत सारे मैट्रिक्स को सिलेक्ट कर सकते हो और उनके चार्ट्स आप यहाँ पे प्लॉट कर सकते हो। जैसे कि आपको यहाँ पे बहुत सारे मैट्रिक्स दिखाई दे रहे होंगे, जैसे कि चेक पॉइंट्स और ये सारे। आप इससे ग्राफ्स प्लॉट कर सकते हो और चीज़ों को मॉनिटर कर सकते हो, आपकी एक्टिविटीज़, पाइपलाइन रन्स। अगर आपको ये कम पड़ रहा है तो आप डायग्नोस्टिक पूल से जाके ये सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हो। और आप ये सारी चीज़ें स्टोरेज अकाउंट या फिर अज्योर स्ट्रीम एनालिटिक्स या फिर इवेंट हब, इन सबको भेज के आप रियल टाइम पावर BI से डैशबोर्ड बना पाओगे। जैसा डैशबोर्ड आपको चाहिए, जो फीचर चाहिए, आप वो कस्टमाइज़ कर सकते हो। उसके बाद ओके, तो हम यहाँ से शायद से बाहर निकल गए और ये है हमारा साइनेप्स आरजी का वर्कस्पेस। ओके, तो ये हमारा पूरा सर्वरलेस, ये साइनेप्स एनालिटिक्स का जो पूरा ओवरव्यू है, तो हमने ये पूरा ओवरव्यू देखा। और बॉटम साइड में आपको कुछ और एक्स्ट्रा चीज़ें मिल जाएंगी कि जैसे आप यहाँ से इन चीज़ों को एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, ए आर एम टेम्पलेट्स को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।